एपिसोड की स्टार्टिंग में तामाहिको अपने अंकल के लिए लेटर लिख रहा होता है और कहता है, अंकल, उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। मेरे हाई स्कूल की छुट्टियाँ चल रही हैं और बहुत से बच्चे मेरे घर पढ़ने आते हैं, साथ ही मेरे क्लासमेट्स भी। और साथ ही मुझे यकीन है कि आप और तमाको भी एक दिन ज़रूर आओगे। कुछ टाइम के बाद हमें दिखाया जाता है कि yuzu और लेटर पढ़ रही होती है। तभी वहाँ पे तमाको आ जाता है, साथ ही yuzu से कहता है, क्या ये लेटर मिदोरी की तरफ़ से है? yuzu बोलती है कि आपको कैसे पता चला कि ये मेरी फ्रेंड मिदोरी ने भेजा है? तामाहिको बोलता है कि जब भी तुम उसका लेटर पढ़ती हो, तुम्हारी आँखों में एक अलग सी खुशी होती है। तभी लेटर पढ़ते पढ़ते अचानक से yuzu काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है। तामाहिको बोलता है कि क्या हुआ, क्या बात है? yuzu बोलती है कि असल में बात यह है कि जो मिदोरी है असल में उसका बेबी होने वाला है और मैं इस बात से काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। फिर yuzu बताती है कि वो मिदोरी से कितने अच्छे दोस्त और मिदोरी और वो कितने अच्छे दोस्त रह चुके हैं। पर तभी yuzu जो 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 काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाती है। साथ ही yuzu बताती है मिदोरी जो है वो टोक्यो में रहती है पर वो कियोशो में शिफ्ट होने जा रही है और वो अभी टोक्यो में ही है और अभी भी वो टोक्यो में ही रहती है। अगर वो क्योशो में चली जाती है तो मैं उसे कभी दोबारा नहीं मिल पाऊँगी। तामाहिको बोलता है तो मैं तुम्हारी बात समझ गया, तुम उससे मिलना चाहती हो ना? और तो अगर तुम उससे मिलना भी चाहती हो तो तुम मिल सकती हो, मैं मना नहीं करूँगा, तुम जा सकती हो उससे मिलने के लिए। तुम टोक्यो जाओ और उसके साथ कुछ टाइम स्पेंड करो, उसके साथ थोड़ा वक्त बिताओ। yuzu काफ़ी ज़्यादा हैरानी से तामाहिको की तरफ देखने लगती है और कहती है, क्या सच में? और तामाहिको बोलता है कि क्या हुआ, क्या बात है, क्या तुम जाना नहीं चाहती? तो yuzu बोलती है, पर आपका क्या, क्या मेरे कुछ टाइम के लिए चले जाने के बाद आप ठीक रहोगे? तामाहिको बोलता है कि क्या तुम उसे देखना नहीं चाहती? तामाहिको बोलता है yuzu, क्योंकि वो तुम्हारी एक बेस्ट फ्रेंड है तो तुम्हें उससे मिलना चाहिए और तुम्हें जाकर उसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए और साथ ही तुम वहाँ जाओ और काफ़ी ज़्यादा बेफिक्र होके जाओ, यहाँ पे मैं सबको संभाल लूँगा, मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ। तो फिर से उसकी तरफ देखती है और फिर से कहने लगती है कि क्या वाकई मैं जाऊँ? तामाहिको बोलता है मैंने कहा ना मैं बच्चा नहीं हूँ, तो मेरी फ़िक्र मत करो, तुम बेफिक्र होके जाओ और वैसे भी मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं यहाँ पे अकेले भी ज़िंदा रह सकता हूँ। नेक्स्ट सीन ट्रेन स्टेशन का होता है जहाँ पर yuzu ने एक प्यारी सी किमोनो पहनी हुई होती है। तामाहिको बोलता है कि तुम ध्यान से जाना और अपने दोस्त के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड करना और उससे अच्छे से मिलना और बातें करना। जबकि yuzu तामाहिको से बोलती है कि मुझे नहीं पता, हमें मिले काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा टाइम बीत चुका है, मुझे नहीं पता कि उसको मैं याद भी होंगी कि नहीं, क्या पता वो मेरे को भूल गई हो। जबकि तामाहिको चिल्ला के कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता, एक सच्चा दोस्त कभी अपने दोस्त को भूलता नहीं है और वैसे भी तुम आज बहुत क्यूट लग रही हो। yuzu जो होती है तामाहिको की बात सुन के ब्लश करने लगती है, यानी शर्माने लगती है। फिर yuzu तामाहिको को बताती है कि क्योंकि वो जा रही है और यहाँ पे तामाहिको के लिए कोई खाने बनाने वाला नहीं है, तो असल में उसकी हेल्प करने के लिए उसने रियो से बोल दिया है, क्योंकि रियो को भी खाना बनाना आता है तो वो यहाँ पे तामाहिको की हेल्प कर सकती है, उसको खाना बना के मतलब कुक करके दे सकती है। फिर हमें पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है। रियो बोलती है तो yuzu से कि तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे तामाहिको के लिए कुक करूँ, क्यों है ना? yuzu फिर उसे प्लीज़ करके कहती है तो रियो बोलती है मैंने तुम्हारे साथ इतना सब कुछ किया है बट फिर भी तुम चाहती हो कि मैं उसके लिए कुक करूँ। फिर यहाँ पे रेयो बोलती है कि मेरे लिए मुश्किल है क्योंकि तुम मुझे हेट करती हो। yuzu बोलती है, मैं मैं तुम्हें कभी हेट नहीं किया और मैं ना कभी तुम्हें हेट करती हूँ। रियो काफ़ी ज़्यादा हैरान होकर बोलती है, पर ऐसा क्यों? तुम्हें मुझे हेट करना चाहिए। फिर yuzu अपने पास्ट के बारे में बताती है। yuzu बताती है कि उसकी भी एक ओल्डर सिस्टर थी, यानी उसकी भी एक बड़ी बहन थी, पर उसके पैदा होने से पहले उसकी डेथ हो गई। yuzu बोलती है कि मैं तो उससे कभी मिल भी नहीं पाई, पर जब भी मैं सोचती थी कि मेरी बिग सिस कैसी होंगी तो मुझे आपका चेहरा याद आता था कि अगर वो यहाँ पे अभी होती तो वो बिल्कुल आपकी तरह होती और अपने छोटे भाई बहनों का ख्याल रखती, जैसे कि आप अपने अपने छोटे भाई बहनों का ख्याल रखते हो। जबकि रेयो उसकी बात सुन के काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वो होती है, हैरान होती है और फिर थोड़ा कहती है चिल्लाते हुए कि, कि तुम इतनी ज़्यादा नाइस क्यों हो? तो फिर कहती है, वो कहती है कि चलो ठीक है, मैं आखिरी बार तुम्हारी हेल्प करी, फिर उसके बाद नहीं करूँगी। जबकि जो वो होती है yuzu कहती है तुम्हारा शुक्रिया। जबकि रेयो से फिर से बोलती है, रेयो बोलती है कि तुम वाकई में फिर से चाहती हो, तुम वाकई में चाहती हो कि मैं तुम्हारे तामाहिको के लिए खाना बनाऊँ और तुम यहाँ से चली जाओगी और फिर मैं तुम्हारे तामाहिको के लिए कुक करूँ। और फिर वो थोड़ा बहुत हंसने लगती है, शैतानी हंसी हंसती है, जिसकी वजह से यूसुफ काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे घबरा जाती है और फिर सीन प्रेजेंट का होता है। फिर वो दोनों आपस में बात करते हैं। फिर ये जो yuzu होती है, तामाहिको होते हैं, वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं, पर तभी तामाहिको अपने आप को रोक लेता है और कहता है कि नहीं, वो ये सब पब्लिक में नहीं कर सकता क्योंकि वो अभी पब्लिक में है। yuzu भी शर्माने लगती है और बोलती है कि अरे वो क्या करने जा रहे थे और उसे काफ़ी ज़्यादा शर्म आ रही है और वो शर्म आ रही है मुझे करके बोलती है और फिर वो और भी ज़्यादा शर्माने लगती है। नेक्स्ट सीन में जब वो ट्रेन होती है वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट सीन में हम yuzu को देखते हैं जो कि टोक्यो सिटी में जो होती है वो अपना फ्रेंड मिदोरी का इंतज़ार कर रही होती है और उसका वेट कर रही होती है। मिदोरी जो होती है वो भागते हुए वहाँ पे आती है और कहती है कि yuzu तुम कैसी हो। फिर दोनों एक दूसरे के मिलते ही गले लगते हैं और कहती है मिदोरी, मैंने सोचा नहीं था कि तुम यहाँ पे आओगी। फिर वो लोग कॉफ़ी शॉप में बैठते हैं बातें करने के लिए। जो मिदोरी होती है थोड़ा बहुत उदास होकर बोलती है कि क्या मैंने yuzu यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत गड़बड़ नहीं कर दी, मैं शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो गई। और जब ये बात मेरे मॉम डैड को पता चली तो मैं उनके बहुत सामने काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा थी। फिर मिदोरी जो होती है yuzu से पूछती है अपने तामाहिको के बारे में कि यहाँ पे मिदो मतलब yuzu की लाइफ कैसी चल रही है और उसके बारे में बताने को कहती है। तो yuzu बताती है तामाहिको के बारे में कि तामाहिको कितना ज़्यादा अच्छा है और कितना ज़्यादा स्वीट है। फिर वो लोग कुछ टाइम बात करते हैं और फिर मिदोरी के वो लोग घर पे पहुंचते हैं जहाँ पे मिदोरी का वो घर होता है। मिदोरी बोलती है कि अभी जो है उसके हस्बैंड ऑफिस में है और आज सिर्फ वो दोनों ही हैं घर पे अकेले। दोनों घर के अंदर आते हैं जहाँ पे yuzu को उसका घर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और वो कहती है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। फिर वो लोग विंडो के पास आते हैं और व्यू देखने लगते हैं जहाँ पे व्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। फिर वो एक साथ जो है गाना गाने लगते हैं, वहीं पे अपना फेवरेट गाना एक साथ गाने लगते हैं। नेक्स्ट सीन उन रात को होता है जहाँ पे वो दोनों ही लेटे हुए होते हैं और बात कर रहे होते हैं। जब मिदोरी जो है yuzu के बारे में पूछती है और कहती है कि yuzu मुझे तुम्हारे बारे में और तुम्हारे हस्बैंड के बारे में बताओ।
कि yuzu तुम्हारी लाइफ अभी कैसी चल रही हो, तुम अपनी लाइफ से खुश तो होना। तो yuzu बोलती है yuzu बोलती है कि मिस्टर तामाहिको ने बोला है कि अभी सही टाइम नहीं आया है और अभी भी सही टाइम नहीं आया तो जिसकी वजह से हम आगे नहीं बढ़ सकते। फिर मिदोरी इसके बाद से काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है और फिर yuzu से बोलती है, उसने ये कहा है बट अगर क्या होगा, अगर सही टाइम I ही ना तो। जबकि yuzu काफ़ी ज़्यादा खुश होते हुए बोलती है कि मुझे मतलब नहीं चाहे कुछ भी हो, मैं हमेशा तामाहिको की साइड पे ही रहूँगी। मैं हमेशा ही तामाहिको की साइड पे रहना चाहती हूँ। तो yuzu की बात सुन के yuzu पर कहती है कि असल में क्या होगा अगर तुम्हारी बात सच हो गई और सही टाइम ना आया तो फिर हमारे बेबीज़ कैसे होंगे और हमारी बात आगे कैसे बढ़ेगी। तो जबकि जो मिदोरी होती है वो उसकी बात सुन के काफ़ी ज़्यादा हंसने लगती है और फिर बातें करने लगते हैं, ऐसे हंसी मजाक करने लगते हैं। और फिर ऐसी हंसी मजाक के बाद नेक्स्ट सीन हमारे तामाहिको का होता है, जो कि बच्चों को पढ़ा रहा होता है कि तभी रियो आती है और कहती है कि लंच रेडी है, सब लोग जल्दी से आ जाओ। फिर सारे लोग जो होते हैं वो खाने के लिए शुक्रिया करते हैं। रियो बोलती है तामाहिको पता है कि आज yuzu वापस आने वाली है। तामाहिको बोलता है हाँ शायद तुम सही कह रही हो, आज वो वापस आने वाली है। और वैसे समय बहुत जल्दी बीत जाता है, पता ही नहीं चला कि समय इतना जल्दी बीत गया। रियो बोलती है मुझे तो मुझसे झूठ मत बोलो तामाहिको, क्योंकि मुझे पता है कि तुम हमेशा उसको याद करते रहे हो और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा चिंतित भी थे, हमेशा उसके बारे में ही सोचते थे। जबकि तामाहिको उसकी बात को इग्नोर करते हुए अपने ख्यालों में गुम होता है और सोच रहा होता है yuzu के बारे में कि जब से yuzu गई है तब से उसी के बारे में सोच रहा है कि yuzu कब वापस आएगी। तामाहिको बोलता है कि मेरी पूरी ज़िंदगी में मैंने आज तक इतना इंतज़ार किसी का नहीं किया और इतनी बेसब्री से इंतज़ार किसी का नहीं किया। मैं बस चाहता हूँ कि वो जल्दी घर आए और मैं उससे कहूँ कि welcome home. बस चाहता हूँ जल्दी आए, जल्दी जल्दी करके फिर वो ऐसे करने लगता है। पर तभी अचानक से पूरी जगह हिलना चालू हो जाती है और अचानक से वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ा भूकंप आ जाता है और फिर वहाँ की पूरी जगह तहस नहस हो जाती है। यहाँ पे कुछ बच्चों को देखते हैं जो कि अपने पेरेंट्स के लिए रो रहे होते हैं क्योंकि वो जो मलबा होता है उसके नीचे दब गए होते हैं। तामाहिको उन दोनों के लिए हेल्प करने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी अचानक से एक आदमी आता है और कहता है कि तुम क्या कर पाओगे शीमा, वो भी अपने एक हाथ के ज़रिए, तुम एक हाथ के ज़रिए कुछ नहीं कर सकते, चलो पीछे हटो। और वो धक्का देके तामाहिको के पीछे की तरफ हटा देते हैं। जबकि तामाहिको तो सोच रहा होता है yuzu के बारे में कि अभी इतनी खुशहाल जगह पे यह हालत है तो उतनी टोक्यो में इतनी बड़ी सिटी में आकर क्या हाल होगा, टोक्यो जैसे बड़े सिटी के तो हालत ख़राब हो गई होगी। और फिर वो अपने घर के लिए तरफ निकल पड़ता है और काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस होता है, उदास होता है, चिंतित होता है yuzu को लेके। बगल से एक कमरे में से, yuzu के कमरे में से एक आवाज़ आती है। जब वो वहाँ जाके देखता है तो वहाँ पे बिल्ली होती है जिसका नाम वही होता है, वही हारू बिल्ली होती है जो कि असल में हारू होती है। और वो बिल्ली काफ़ी ज़्यादा तब परेशान होती है और रो रही होती है। तभी जो वो होता है तामाहिको उसे उठाता है और अपनी गोदी में लेता है कि तभी अचानक से उसे एक चिट्ठी मिलती है जो कि yuzu ने लिखा हुआ होता है। उस सिटी के अंदर और वहीं पे एक वो होता है, कुछ बैग्स होते हैं, उसके अंदर yuzu ने असल में तामाहिको के लिए अपने हाथ से कुछ ग्लव्स बनाए हुए होते हैं।
और उस चिट्ठी में yuzu ने बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें लिखी होती है तामाहिको के लिए कि जैसे yuzu और तामाहिको एक साथ वो जो है ग्लव्स पहन के और मफलर लगा के ऐसा बाइसिकल पे राइड करना चाहते हैं। और एक साथ इकट्ठे बाइसिकल पे ऐसे ही राइड करना चाहते हैं और घूमना चाहते हैं। और ये असल में चिट्ठी में yuzu ने तामाहिको के लिए लिखा होता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई होती है, जिसकी वजह से जो हमारा तामाहिको होता है वो पूरी तरह से मोटिवेट हो जाता है। जो वो थोड़ी देर पहले डिप्रेस था, अब उसका जो डिप्रेशन होता है उसको पूरी तरह से हट जाता है और वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, मोटिवेट भी होता है। जबकि हमारा तामाहिको yuzu की चिट्ठी पढ़ने के बाद कहता है कि yuzu ऐसी लड़की नहीं है जो इतनी जल्दी हार मान जाए, तो मैं भला यहाँ पे कैसे हार मान सकता हूँ, ये तो बहुत ज़्यादा टफ है और मुझे भी यहाँ पे फिक्र नहीं करनी चाहिए। तामाहिको जो होता है वो जाने के लिए रेडी होता है और yuzu के बारे में ही सोच रहा होता है। फिर वो रेडी होने के बाद डोर की तरफ देखते हैं जो कि मेन डोर होता है और कहता है यही वो मेन डोर है जो कि मैंने yuzu के लिए सबसे पहले खोला था। तामाहिको जाने के लिए रेडी होता है। तो जाने से पहले वो एक नोट को छोड़ जाता है। तामाहिको डोर की तरफ देखते हुए कहता है कि हम दोनों इकट्ठे ही वापस आएंगे और इकट्ठे इस घर के अंदर जाएंगे। तो तामाहिको बोलता है कि yuzu मेरा इंतज़ार करो, मैं आ रहा हूँ। और इसी के साथ ही वाला एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में। सायोनारा, पीस, गुड बाय।